न्यूज़ दिस ऑवर कार्यक्रम में विभिन्न विषयों से जुड़े महत्वपूर्ण ब्रेकिंग न्यूज़ को संक्षेप में टू दि पॉइंट के रूप में पेश किया जाएगा, ताकि दर्शक बेहद ही कम समय में सारगर्भित जानकारी प्राप्त कर सकें। कार्यक्रम शुरू करने से पहले एक नज़र इस प्रश्न पर डालें। Dhyeya TV में आप सभी का स्वागत है। न्यूज़ दिस ऑवर प्रोग्राम में हम बात करेंगे सरकार के दिशा निर्देशों को न मानने वाले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की, जिसमें हम जानेंगे कि ये चर्चा में क्यों है, सरकार के महत्वपूर्ण दिशा निर्देश क्या थे और इस दिशा निर्देश को न मानने पर सोशल मीडिया कंपनियों पर क्या कार्रवाई हो सकती है। बीते 25 फरवरी को इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने नए नियमों का पालन करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को तीन महीने की समय सीमा दी थी। इस समय सीमा की अवधि आज यानी 25 मई को ख़त्म हो रही है। ऐसे में माना जा रहा है कि फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अगले दो दिनों में कोई कड़ी कार्रवाई हो सकती है। दरअसल केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एवं आईटी मंत्रालय की तरफ से डिजिटल कंटेंट को विनियमित करने के लिए तीन महीने के भीतर कंप्लायंस अधिकारी, नोडल अधिकारी आदि को नियुक्त करने के लिए कहा गया था। नए नियमों में यह भी कहा गया था कि 24 घंटे के भीतर किसी भी शिकायत मिलने की बात स्वीकार करना और 15 दिनों के भीतर अपनी कार्रवाई करने या न करने के कारण को बताना ज़रूरी होगा। बताया जा रहा है कि भारतीय माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू ने इस महीने के आखिर में निर्धारित समय सीमा से पहले डिजिटल मंच के लिए नए दिशा निर्देशों का पालन कर लिया है, लेकिन बाकी किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने अभी तक ऐसा नहीं किया है। विशेषज्ञों का कहना है कि जो भी कंपनी इन नियमों का पालन करने में असफल हो जाती है, उनके इंटरमीडिएरी स्टेटस को ख़त्म किया जा सकता है और उन पर आपराधिक कार्रवाई का मुकदमा भी किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई यूज़र कोई आपत्तिजनक टिप्पणी करता है तो उस यूज़र के ऊपर कार्रवाई के दौरान उस सोशल मीडिया कंपनी को भी पार्टी बनाया जा सकता है। साथ ही अगर कंपनियां 26 मई तक इन नए नियमों का पालन करने में विफल रहती हैं तो सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा उन्यासी के तहत उन्हें दी गई सुरक्षा खत्म की जा सकती है। हालांकि ये आने वाला समय ही बताएगा कि इन सोशल मीडिया कंपनियों पर क्या कार्रवाई होगी।